Everyone, welcome back to my channel. तो देखिए, आज मैं अपना घर का सक्सेस स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरा घर का ये कंस्ट्रक्शन चल रहा था तो धीरे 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 काम आगे बढ़ा। मेरा एक सपना था कि मेरा अपना खुद का एक घर हो, छोटा ही हो, लेकिन अपने मेहनत से, जो कि बिना कर्ज का हो, जिसमें मैं ना बैंक लोन लेना चाहती थी, ना किसी से उधार लेना चाहती थी, बस अपने मेहनत से। तो ये घर मैंने धीरे धीरे बनाया, कंप्लीट होने में टाइम लगा, लेकिन मुझे ये ये शेयर करते हुए अच्छा लग रहा है कि मैंने कंप्लीट कर पाया। तो इसमें सिर्फ भगवान का बहुत ज़्यादा साथ है, भगवान ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मैं खुद को बहुत ब्लेस्ड समझती हूँ। मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ अपनी ज़िंदगी से कि मुझे भगवान ने स्वस्थ बनाया है, मुझे हेल्दी बनाया है, ताकि मैं बहुत काम कर सकूँ और मैं काम करके खुद का काम खुद कर सकूँ। तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और अब ये देखिए, काम हम लोगों का सब चीज़ हुआ है धीरे धीरे। पहले मिस्त्री का काम चला, उसके बाद टाइल्स का काम, उसके बाद वायरिंग का काम, फिर पाइप का काम, ये सब धीरे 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 होने होता गया है। और मैं एक बात बताना चाहती हूँ, अगर आप लोग आप लोग भी अपना घर बनाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको ये सोचना है कि आप आप एक जिस घर में हो, आपको ये सोचना है वो घर बहुत अच्छा है। जब आप ये सोचना शुरू करोगे उसके बाद ही आपका काम बनना चालू हो जाएगा। जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो में बताया था, मैं जिस घर पे रेंट पे रहती थी, मैं खुद को बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड समझती थी, क्योंकि आ, मुझे वो घर बहुत अच्छा लगता था, कुछ भी मुझे नेगेटिव नज़र ही नहीं आता था। तो इसी तरह से आप जहाँ भी हो आज, अगर आप सोचोगे ना कि मैं मेरा घर बहुत अच्छा है, मेरे पास एक घर है, तो धीरे धीरे आपका काम होता जाएगा। और एक बात है, जब भी मैं किसी के घर पे जाती थी तो मैंने हमेशा ही दूसरों का घर देख के बहुत अच्छा महसूस किया है। ऐसा लगा कि वाह, इतना सुंदर घर है, इतना अच्छा है आपका घर। एक पॉजिटिव वाइब छोड़ना है आपको जब भी आप किसी के घर पे जाते हो, भले ही वो घर थोड़ा गंदा हो, भले ही उसमें कुछ कमियां हो, आपको वो कमियां नहीं देखनी है। आपको ये देखना है कि उनके पास एक घर है, जो कि मैं हमेशा करती थी। पर मुझे ये बाद में पता चला कि वो सब ब्लेसिंग मेरा काउंट हुआ है, क्योंकि मैं जब भी किसी के घर जाती हूँ, मैं हमेशा ये बोलती हूँ आपका घर बहुत सुंदर है, आपने बहुत अच्छे से रखा है। पर अब लॉ ऑफ अट्रैक्शन करते करते मुझे पता चला कि वो सब मेरा ब्लेसिंग मल्टीप्लाई होके मेरे पास आया है। तो आप भी कभी भी किसी के घर पे जाओ तो उसका आ, कमियां कम देखा करें आप, और उसमें जो खूबसूरती है, उनका जो मेहनत है, उसके बारे में आप लोग सोचें।
जबकि मैंने देखा है मेरे घर में जब भी कोई आते हैं तो <clears throat> stairs के बारे में कोई कोई बोलते हैं या छोटा है, कितना रूम है तो मैं मुझे फट से मुझे बुरा नहीं लगता है। मैं भी, मैं यही सोचती हूँ कि आ, ये नहीं सोचना है, ये नहीं सोचना चाहिए क्योंकि जो बहुत लोग आते हैं ये बोलते हैं वाह दीदी आपने इतना अच्छा घर बनाया, हम लोग को इतना खुशी मिलता है आपका घर देख के, आपने खुद से। तो मुझे ये समझ में आती है कि ये लोग भी ब्लेस्ड है। तो उसी तरह से आप लोगों को भी अपना ब्लेसिंग काउंट करना है और मैजिक तो हमेशा होता है, ये आप लोग अपने आंखों से देख सकते हो। और ये वीडियो को ज़रूर से शेयर करिएगा, ये एक मेरी सबसे बड़ी अपनी ज़िंदगी की सक्सेस स्टोरी है। मतलब मैं एक सिंगल पेरेंट हूँ, मैं और मेरी बेटी हूँ, उसके बावजूद मैंने सब कुछ पेड, एवरीथिंग मेरा पेड रहता है, उसके बावजूद मैंने ये घर बना पाया। सिर्फ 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 भगवान के आशीर्वाद की वजह से। भगवान मेरा हमेशा साथ देते हैं और मैं, मेरा एक पल के लिए भी भगवान के ऊपर कभी भी विश्वास कम नहीं होता है और ना ही मैं कभी कंप्लेन करती हूँ। मेरे साथ जितना बुरा हो जाए मैं कभी कंप्लेन नहीं करती हूँ। तो वीडियो को कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चलो बाय बाय, thank you.